रिलेट करना कि मैंने क्या कहा। मान लीजिए आपको तीन पॉइंट दिए हुए हैं, एक पॉइंट मान लो तुम्हारा हो गया ये, एक ये और एक ये। अगर मुझे मान लो इनको मिलाकर ट्रायंगल बनाना हो तो बताओ मैं इसमें पहला पॉइंट किसको मानूं? तो बच्चे कहते हैं सर किसी को भी मान लीजिए। मैंने कहा ये रहा मान लो पहला, फिर दूसरा किसे मानूं? तो बचे हुए किसी में से भी मैंने दूसरा मान लिया, थर्ड ऑटोमेटिकली ये हो गया। बड़ी अजीब सी बातें लगेंगी पर आप सुनते रहिए मेरे कहने पर, फिर एकदम से आपके बल्ब जलेंगे, अच्छा सर ये बात रिलेट कराना चाहते थे। तो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग? जैसा मैंने कहा था कि अब हम लोगों की मुलाकात जल्दी जल्दी होती रहेगी और हम इसी सीरीज को कंटिन्यू रखेंगे। तो हम लोगों ने कोऑर्डिनेट बेस्ड दो चीजें पढ़ी, पहला था डिस्टेंस फार्मूला, दूसरा था आपका Section Formulae, और दोनों में जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो हम लोगों ने आपके साथ शेयर की थी। अब वैसे तो Section Formulae के अंदर भी अगर आप घुसें तो बहुत सारी चीजें हैं, mid point formula, centroid, incentre, excentre, orthocentre, circumcentre, जिसके अपने अपने फॉर्मूलाज होते हैं। पर मुझे जब मैंने उसको देखा तो मैंने कहा उसमें ऐसी कोई बहुत विशेष बात मेरे को नजर नहीं आई जिसमें कि मैं आपको यहां पर कुछ अलग से बताऊं। तो फिर मैं जब अगले आर्टिकल पे गया, याद कीजिए स्ट्रेट लाइन शुरू करने के पहले हम लोग यही तीन बेसिक आर्टिकल पढ़ते हैं, डिस्टेंस फार्मूला, Section Formulae और तीसरा आता है एरिया। तो तीसरा आर्टिकल है एरिया। तो अगर मैं एरिया पर एक बार अपने आप को रिमाइंड कराना शुरू करूं तो नॉर्मली बच्चों को जब ट्रायंगल का एरिया पढ़ाया जाता है तो इस प्रकार से बताते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई एक ट्रायंगल आपको दिया हुआ है जिसके वर्टिसेस हैं x1 y1, x2 y2 और x3 y3। अब मुझे अगर इस ट्रायंगल का एरिया निकालना है तो मोस्टली मैंने जो देखा है कि कुछ लोग इस प्रकार से बताते हैं कि मेथड वन एक फॉर्मूला बना देते हैं कि होगा वन बाई टू बाहर और फिर साइक्लिक, साइक्लिक मतलब x1 y2 y3, मैं पहले लिख दे रहा हूं x1 1 2 3, फिर आ गया 2 3 1, और इसको अगर मैं थोड़ा सा स्लाइड कर सकूं तो स्लाइड कर लेते हैं, नहीं तो इसी में फिर लिखने की कोशिश करता हूं। फिर आएगा x3 1 2 3 2 3 1 3 1 2। ये मेरे लिखने का तरीका है, भी आप समझ जाएंगे। ये ब्रैकेट लगाया माइनस, ये ब्रैकेट लगाया माइनस, ये ब्रैकेट लगाया माइनस, और यहां पर लगा दिया प्लस, और प्लस और ऊपर से लगा देते हैं मॉड। तो मुझे विश्वास है सभी लोगों ने ये वाला फॉर्मूला ऐसे ही पढ़ा होगा। क्या तीन पॉइंट्स दिए हैं, x1 y1, x2 y2, x3 y3, तो बताया जाता है हाफ बाहर लगा दिया, x1 y2 minus y3, x2 y3 minus y1, x3 y1 minus y2। मैंने आपको क्यों ऐसे लिख के दिखाया, जैसे मैं लिखता हूं बच्चों को थोड़ा कंफर्ट हो जाता है। One two three two three one three one two cyclic लिखते चले जाते हैं। तो आप इसको चाहें तो एज अ फॉर्मूला यूज करें। फिर मेथड टू उन लोगों को बताया जाता है जिन्हें डिटर्मिनेंट को ओपन करना आता है। तो डिटर्मिनेंट जिनको ओपन करना आता है उनके लिए आंसर आता है हाफ बाहर determinant one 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 x one x two x three और थर्ड रो में आता है y one y two y three, ऊपर से डाल देते हैं मॉड। तो बड़ी कोई बड़ी बात नहीं है, चाहे आप इसको ओपन करें चाहे आप इसको पूरा ओपन कर लें, आंसर आपको एग्जैक्टली यही मिलेगा। तो जिन्हें डिटर्मिनेंट ओपन करना आता है वो ऐसे निकाल देते हैं, जिन्हें सीधे फॉर्मूला याद कराओ वो ऐसे कर। तो ये दोनों बातें मैं बच्चों को क्लास में बताता हूं कि मेथड वन और मेथड टू। इसके बाद मैं उनसे कहता हूं कि अब आप एक काम करो बच्चों, जैसे मैं कह रहा हूं थोड़ी देर तक उन बातों को सुनते रहो और फिर जरा रिलेट करना कि मैंने क्या कहा। मान लीजिए आपको तीन पॉइंट दिए हुए हैं, एक पॉइंट मान लो तुम्हारा हो गया ये, एक ये और एक ये। अगर मुझे मान लो इनको मिलाकर ट्रायंगल बनाना हो तो बताओ मैं इसमें पहला पॉइंट किसको मानूं? तो बच्चे कहते हैं सर किसी को भी मान लीजिए। मैंने कहा ये रहा मान लो पहला, फिर दूसरा किसे मानूं? तो बचे हुए किसी में से भी मैंने दूसरा मान लिया, थर्ड ऑटोमेटिकली ये हो गया। बड़ी अजीब सी बातें लगेंगी पर आप सुनते रहिए मेरे कहने पर, फिर एकदम से आपके बल्ब जलेंगे, अच्छा सर ये बात रिलेट कराना चाहते थे। अब अगर मुझे ट्रायंगल बनाना है तो मैं क्या करूं? पहले को मैंने दूसरे से मिला दिया, बोलो क्या ट्रायंगल बन गया? तो बच्चों ने कहा नहीं। फिर क्या करें, दूसरे को तीसरे से मिलाएं तो क्या ट्रायंगल बन गया? नहीं, मुझे फिर से तीसरे को पहले से मिलाना होगा तब जाके ट्रायंगल। अब आखिर इसके जरिए मैं समझाना क्या चाहता हूं, जैसे ये पॉइंट है मान लो आपका x1 y1, ये पॉइंट है आपका x2 y2, ये पॉइंट है आपका x3 y3। तो अगर मुझे ट्रायंगल बनाना है तो मैंने किया क्या बच्चों, पहले मैंने लिया पहला पॉइंट, मैंने पहले पॉइंट को मिलाया दूसरे पॉइंट से, तो मैंने इसके नीचे लिख दिया दूसरा पॉइंट। क्या पहले को दूसरे से मिलाने से ट्रायंगल बन गया? तो उत्तर दिया गया नहीं। अब मैं दूसरे को मिलाऊं तीसरे से, तो मैंने जब दूसरे को तीसरे से मिलाया तो ये हो गया। क्या अब तुम्हारा ट्रायंगल बन गया? तो मैंने कहा नहीं, अभी भी ट्रायंगल नहीं बना, अब आपको तीसरे को फिर पहले से मिलाना होगा। तो ध्यान दीजिए, पहले को दूसरे से, दूसरे को तीसरे से, और आप फिर एक बार तीसरे को पहले से मिलाएं, तो आपको इस क्रम में ज्वाइन करने से ट्रायंगल बन गया। अब एरिया लिखना है तो आप एक काम करें वन बाई टू, और ये जो सीक्वेंस है अब इसमें क्या करते जाएं, this into this plus this into this plus this into this, इनको आप ऐड करते जाएं, this into this plus this into this plus this into this, और फिर जो ये ऑर्डर इधर वाला है इनको कर दें माइनस। मतलब मैं क्या कह रहा हूं, अब एक बार देखें मैंने क्या कहा, इनको मल्टीप्लाई किया x1 y2, फिर इनको ऐड किया x2 y3, फिर इनको ऐड किया x3 y1। ये तीनों तो आपके चलेंगे पॉजिटिव और ये वाले आपके चलेंगे निगेटिव, तो आया minus x2 y1 minus x3 y2 minus x1 y3, ये लगा दिया आपने ऊपर से मॉड। तो आपने अभी जो ये पहले एक तरह से मेथड वन और ये मेथड टू सीखा, ये एक फॉर्मूला और ये जो है वो डिटर्मिनेंट की ओपनिंग है, उसकी बजाय मैंने आपको एक, एक तरह से एक सीक्वेंस फॉलो कराया कि ट्रायंगल अगर बनाना है तो पहले को दूसरे से मिलाया, दूसरे को तीसरे से, अभी भी ट्रायंगल नहीं मिला, तीसरे को फिर पहले से मिलाया, हाफ बाहर, ये सारे कर दिए पॉजिटिव, ये कर दिए नेगेटिव, ये जो निकल कर आएगा यही आपके ट्रायंगल का एरिया। क्या कोई बड़ी बात? मैंने कहा नहीं। लेकिन खास बात यह है बच्चों कि ये जो मैं आपको सो कॉल्ड ट्रिक बता रहा हूं ये नंबर ऑफ साइड्स इंडिपेंडेंट है। चाहे आप ट्रायंगल की बात करें, चाहे आप क्वाड्रिलेटरल की बात करें, चाहे आप पेंटागन की बात करें। जैसे मान लीजिए मैंने आपको चार पॉइंट दे दिए होते और मैं आपसे कहता कि चलिए इस क्वाड्रिलेटरल को बनाइए, तो मैं बच्चों से पूछता हूं पहला किसको मानो, कहते हैं सर किसको मान लीजिए, दूसरा इसको, तीसरा और चौथा। अब अगर मुझे ज्वाइन करके क्वाड्रिलेटरल बनाना है तो मैंने पहले को दूसरे से मिलाया, दूसरे को तीसरे से, तीसरे को चौथे से, अभी भी क्वाड्रिलेटरल नहीं बना, चौथे को पहले से। तो अब क्या करोगे, जैसे पहला वर्टेक्स हुआ x1 y1, इसको मिलाया तुमने दूसरे x2 y2, फिर मिलाया तीसरा x3 y3, फिर मिलाया चौथा x4 y4। क्या बोलो तुम्हारा क्वाड्रिलेटरल बन गया? उत्तर मिला नहीं। इसको अब तुम्हें जोड़ना होगा पहले से, मतलब x1 y1 से। और अब अगर तुम्हें क्वाड्रिलेटरल का एरिया चाहिए तो हाफ लिया आपने बाहर, दिस इंटू दिस प्लस में, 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 और फिर ये वाला होगा माइनस, ये वाला माइनस, ये वाला माइनस, ये वाला। मतलब आंसर क्या आया? हाफ बाहर x1 y2 plus x2 y3 plus x3 y4 plus x4 y1 minus y1 x2 minus y2 x3 minus y3 x4 minus y4 x1। ये सारा लिखने के बाद आप ऊपर से लगा देना मॉड, यही जो आएगा वो इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया आ जाएगा। इसका मतलब ये ट्रिक तो कभी कभी भी काम आ जाएगी, चाहे पेंटागन हो चाहे हेक्सागन हो। लेकिन बेटा अगर इतनी बढ़िया ट्रिक है तो कुछ ना कुछ तो पेच जरूर होगा, और अब मैं आपको वो पेच बताने जा रहा हूं। फिर से एक बार मेरी बात समझो बच्चों, जब मैं आपको ऐसे करके बता रहा था कि आपको तीन पॉइंट दिए हैं और तुम्हें इन तीनों पॉइंट्स को मिलाकर ट्रायंगल बनाना है, तो मैंने आपसे पूछा था बताओ पहला कौन, आपने कहा कोई भी, दूसरा कोई भी, तीसरा कोई भी, पहले को दूसरे से, दूसरे को तीसरे से, तीसरे को पहले से, बोलो ट्रायंगल बन गया। लेकिन अब आओ जरा बगल में तुम क्वाड्रिलेटरल पे बच्चों, अगर मुझे चार पॉइंट्स दिए हैं और मुझसे कहता है आप इनसे बनने वाला क्वाड्रिलेटरल बनाओ, मुझे तो सवाल ऐसे दिया होगा ना कि find the area of the quadrilateral formed by one five two seven minus three eleven और कुछ। तो मैं कहता हूं कि अगर तुम्हें चार पॉइंट दिए हुए हैं और आपसे कहता है कि चलिए क्वाड्रिलेटरल बनाइए, पहला कौन, आपने कहा कोई भी। मैंने कहा दूसरा कौन, आपने कहा कोई भी। मैंने कहा अब कोई भी नहीं, अब देखो गड़बड़ हो जाएगी। अगर तुमने कहीं पहले के बाद इसको मान लिया दूसरा, फिर इसको तीसरा और इसको चौथा, और तुमने कहा पहले को दूसरे से मिलाया, दूसरे को तीसरे से, तीसरे को चौथे से, चौथे को पहले से, तो क्या यहां पर क्वाड्रिलेटरल बना?
नहीं, और नहीं बना तो फिर ये ट्रिक काम नहीं कर पाएगी। इसका मतलब ये ट्रिक तो तभी एप्लीकेबल होगी, मतलब this trick is applicable when all when all the vertices are in order. इस वर्ड पर ध्यान दीजिएगा, ये वाली ट्रिक तुम्हारी तभी एप्लीकेबल हो पाएगी when all the vertices are in order. Triangle में दुविधा नहीं होती, तुम मुझे तीन पॉइंट दो, चाहे तुम उसको किसी भी क्रम में लिख लो, ऐसे लिख लो, ऐसे लिख लो, ट्रायंगल बन ही जाता है। लेकिन जब आप तीन से आगे क्वाड्रिलेटरल, पेंटागन, हेक्सागन की बात करेंगे तो बोलो ये दुविधा आएगी बच्चों। तो अगर कभी सवाल दिया हो कि x one y one, x two y two, x three y three, x four y four, x five y five, x six y six are the vertices of a hexagon और कह दे इन ऑर्डर, बोलो सारी टेंशन खत्म। लिखते गए x one y one, x two y two, x three y three, x four y four, x five y five, x six y six, क्या काम खत्म? नहीं। फिर छठे को फिर किससे मिलाया? मतलब एक बार मैं लिख ही देता हूं, अगर वो ऑर्डर में हुए तो x one y one, x two y two, x three y three, x four y four, x five y five, x six y six, और फिर से लिखेंगे एक्स वन वाई वन, और फिर हाफ को बाहर लेते हुए ये सारे हम लिखेंगे पॉजिटिव और ये लिखेंगे यहां वाले निगेटिव। तो जैसे हम लोगों ने ट्रायंगल का सीखा है उसी आधार पर अब हम क्वाड्रिलेटरल, पेंटागन, हेक्सागन किसी का भी निकाल सकते हैं। अब कुछ बच्चे कहते हैं कि सर अगर मान लीजिए उसने हमें इन ऑर्डर नहीं दिया, कुछ जंबल करके दे दिया, उसने छह पॉइंट तो मुझे दे दिए और कहा बनने वाले क्वाड्रिलेटरल, बनने वाले हेक्सागन का एरिया बताओ। तो मैंने कहा भाई अगर ये ट्रिक लगानी है तो पहले तुम्हें उनको क्रम में तो लाना ही होगा। तो अगर क्रम में नहीं दिए हैं, ऑर्डर में नहीं दिए हैं तो तरीका, अरे उनकी मार्किंग कर लो। पहला यहां, दूसरा यहां, ये मान लो पहला था, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, फिर ये दिया पांचवा और ये मान लो दे दिया छठा। उसने जिस ऑर्डर में दिए थे मुझे, उसने दिया था ये ऐसे ऐसे दे रखा था। अब मैं उनकी सीक्वेंसिंग अपने हिसाब से बोलो सेट कर लूंगा और सेट करने के बाद उनको ऑर्डर में बना लूंगा। पहले के बाद ये लिखूंगा, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, और इसी क्रम में मिलाते चले जाएंगे। और सिक्स को फिर किससे मिलाओगे? फर्स्ट से।
तो तुम्हारा हेक्सागन तैयार, और ये ट्रिक लगाने से हमको अपना आंसर भी मिल जाएगा। तो ये देखिए बेटा, वो ट्रिक हो गई जो आपकी बाकियों मेथड से काफी समय की बचत कर देगी। तो आप इस ट्रिक का खूब फायदा उठाएं, ज्यादा से ज्यादा सवाल करें और अपने समय की बचत करें। तो इसी से रिलेटेड और भी बातें हम लोग आगे के वीडियोस में करेंगे। मेहनत कीजिए और अपने टारगेट को अचीव कीजिए। Best of luck.